Today we are going to discuss about the poem Animals and it is written by Walt Whitman. Before we start studying about poem, let me give you little introduction about it. Walt Whitman एक अमेरिकन पोइट है, साथ ही साथ वो एक जर्नलिस्ट भी रह चुके थे। उन्हें कहा जाता है फादर ऑफ फ्री वर्स, यानी कि जो उनकी पोइट्री है वो ज़रूरी नहीं है कि उनमें कोई रिदम हो या फिर कोई राइमिंग स्कीम हो, इसलिए उन्हें फादर ऑफ फ्री वर्स कहा जाता है। इस पोएम के थ्रू पोइट कहना चाहते हैं जो Animals होते हैं वो हम ह्यूमन बीइंग से फार बेटर है, इसलिए वो चाहते हैं कि वो वापस से टर्न हो जाए Animals में, यानी कि वो Animals की जो लाइफ है उन्हें वो जीना चाहते हैं, क्योंकि Animals जो होते हैं वो ह्यूमन बीइंग की तरह नहीं होते हैं, ना ही वो हर चीज़ के पीछे भागते हैं। Animals के पास जितना होता है वो उतने में ही खुश रहते हैं। The poet tells us that he feels more at home with animals than humans whom he find complicated and false. यहाँ पे फील एट होम विथ का मतलब होता है कंफर्टेबल, किसी के साथ कंफर्टेबल फील करना। तो पोइट बोल रहे हैं कि जो Animals हैं उनके साथ वो ज़्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं। ह्यूमंस जो होते हैं वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, उनको समझना मुश्किल होता है और वो फॉल्स होते हैं। जैसे दिखते हैं वैसे वो होते नहीं हैं, बाहर से बिहेव कुछ और करते हैं, अंदर से कुछ और होते हैं, लेकिन जो Animals होते हैं वो ऐसे नहीं होते हैं। इसलिए पोइट Animals से ज़्यादा कंफर्टेबल है compare to human. I think I could turn and live with animals. They are so placid and self-contained. I stand and look at them long and long. तो यहाँ पे पोइट बोल रहे हैं जो वो जो है वो ह्यूमन बीइंग से एनिमल की ओर टर्न हो जाएंगे। वो बोल रहे हैं मैं वापस से जाऊँ और Animals के साथ रहना शुरू कर दूँ, क्योंकि जो Animals होते हैं ना वो बहुत ही प्लेसिड होते हैं। प्लेसिड का मतलब होता है पीसफुल, काम, सेल्फ कंट्रोल्ड। तो वो बोल रहे हैं कि जो Animals होते हैं वो बहुत ही शांत होते हैं, पीसफुल होते हैं, उनके पास कोई भी दुख नहीं होता है और वो सेल्फ डिपेंडेंट होते हैं, मतलब वो अपने आप से मतलब रखते हैं, उन्हें जितना मिला है वो उतने में खुश रहते हैं। I stand and look at them long and long. वो बोलते हैं कि अगर मैं रुकता हूँ और देखता हूँ तो मैं उन्हें मतलब Animals को देखता ही रहता हूँ। They do not sweat and whine about their condition. They do not lie awake in the dark and weep for their sins. They do not make me sick discussing their duty to God. अब पोइट बोलते हैं कि क्यों उन्हें ह्यूमन अच्छे नहीं लगते हैं, क्योंकि जो Animals होते हैं ना वो वाइन नहीं करते, मतलब वो हर चीज़ के पीछे रोते नहीं हैं कि मैंने वो सही नहीं किया, मैंने वो गलत कर दिया, है ना, इन सब चीज़ों का वो रोना नहीं रोते हैं।
जो उन्होंने सिंस किए मतलब जो गलत काम किए हैं उसके लिए वो पछताते भी नहीं हैं। मैंने ये चीज़ें कर दिया, मैंने वो चीज़ें नहीं किया। इन सब चीज़ों को करने के बाद वो गॉड की तरफ अपनी ड्यूटी फुलफिल करने की बात नहीं करते। Animals जो होते हैं वो रियल होते हैं, वो कुछ भी गलत नहीं करते हैं जिसको करने के बाद उन्हें रिग्रेट हो, मतलब उन्हें पछताना पड़े। सो ही सेड, मुझे इसलिए ह्यूमन नहीं पसंद है क्योंकि वो क्या करते हैं, वो दे स्वीट एंड वाइन, वो क्या करते हैं, रोते हैं ना, वो झूठ बोलते हैं और फिर वो वीप करते हैं अपने ही सिंस के लिए, अपने किए गए गलत काम के लिए। They do not make me sick discussing their duty to God. और पोइट बोलते हैं कि मुझे उनमें सबसे ज़्यादा सिक चीज़ क्या लगती है, मतलब सबसे गंदी चीज़ क्या लगती है कि वो उसके बाद अपनी ड्यूटी डिस्कस करते हैं कि हमें भगवान के लिए क्या करना चाहिए, है ना, इन चीज़ों को हमें भगवान के लिए करना चाहिए, इन सबको वो डिस्कस करते हैं। So he say that is why I like animals more than human. इसलिए पोइट बोलते हैं इसलिए जो Animals है वो मुझे ज़्यादा पसंद है compare to human. Not one is dissatisfied, not one is demented with the mania of owning things, not one kneels to another, nor to his kind that lived thousands of years ago. यहाँ पे डिमेंटेड का मतलब होता है एक तरह से डिस्टर्ब होना और मेनिया का मतलब होता है एक तरह का पागलपन। तो पोइट बोलते हैं कि अगर हम Animals को देखते हैं तो वो डिससेटिस्फाइड नज़र थोड़ी ना आते हैं, मतलब ऐसा थोड़ी ना लगता है कि लाइफ में उन्हें कुछ चाहिए था और उन्हें कुछ मिला नहीं। लेकिन अगर हम ह्यूमन बीइंग को देखते हैं तो उन्हें कितनी भी चीज़ें लाइफ में मिले वो कभी सेटिस्फाइड नहीं होते हैं, है ना। हम हमेशा क्या होते हैं, डिससेटिस्फाइड होते हैं। और ये जो मेनिया है, मीन्स ये जो पागलपन है, बहुत सारी चीज़ों को ख़रीदना है, अपने पास रखना है, ये सारी चीज़ें है क्या, मटेरियलिस्टिक चीज़ें होती है। तो ये जो चीज़ें हैं वो Animals में नहीं होती हैं, मतलब वो कभी भी डिससेटिस्फाइड नहीं होते हैं कि हमें ये पाना है, वो पाना है, ये ख़रीदना है ना। इन सब चीज़ों को पाने की पागलपन Animals में कहीं दिखाई नहीं देती है। यानी कि ये जो मटेरियलिस्टिक थिंकिंग है एक तरीके से जो ह्यूमंस में बन चुकी है वो Animals में कहीं नज़र नहीं आती है। Not one kneels to another, nor to his kind that lived thousands of years ago. एक जो एनिमल होता है वो कभी भी दूसरे Animals के सामने झुकता नहीं है। सभी अपने अपने खाना ढूंढते हैं, सभी अपनी अपनी जगहों पर रहते हैं, सभी अपनी अपनी लाइफ में रहते हैं, है ना, सभी अपने ग्रुप्स में होते हैं। बट ह्यूमन क्या करते हैं, किसी को बड़ा समझकर उसके सामने झुकते हैं, किसी को थाउजेंड्स ईयर पुराना बोलकर मानने लग जाते हैं।
Not one is respectable और unhappy over the whole earth. मतलब एक जो ह्यूमन होता है ऐसा नहीं है कि वो रिस्पेक्ट करे हर चीज़ की, है ना। ह्यूमन जो होते हैं वो हर चीज़ से अनहैप्पी रहते हैं, मतलब वो कभी सेटिस्फाइड होते ही नहीं हैं। बट Animals ऐसे नहीं होते हैं ना, वो अपनी लाइफ में खुश होते हैं, वो सेटिस्फाइड रहते हैं। So they show their relations to me and I accept them. They bring me tokens of myself, they evince them plainly in their possessions. अब पोइट बोल रहे हैं कि जो Animals है, जो मुझे अपना अफेक्शन दिखाते, प्यार दिखाते हैं, है ना, उसे मैं एक्सेप्ट करता हूँ। टोकन्स का मतलब होता है क्वालिटीज़। तो वो बोल रहे हैं जो क्वालिटीज़ इंसान में कभी होते थे वो मुझे अब Animals में दिखती हैं। जब मैं Animals से मिलता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे मेरे सारे टोकन्स ही वापस आके मिल रहे हैं। I wonder where they get those tokens. Did I pass that way huge times ago and negligently drop them? अब पोइट बोलते हैं कि मुझे समझ नहीं आता, पहली चीज़ें जो ह्यूमन बीइंग में होती थी, the good character, the innocence, good heart, kindness, the care, the respect, ये सभी ह्यूमन बीइंग में होती थी, बट अब ये हम में नहीं होती हैं, वो Animals में आ गई हैं। तो वो बोलते हैं did I पास, क्या मैंने खुद इन क्वालिटीज़ को उन्हें दे दिया या फिर नेग्लिजेंटली उन्हें गिरा दिया, वो जो वैल्यूज़ जो हम में नहीं है, है ना, जो अब Animals में है। So the meaning of negligently is carelessly, है ना। तो क्या हमने खुद इन, उन्हें इन वैल्यूज़ क्वालिटीज़ को Animals को दे दिया। सो पोइट बोलते हैं कि ह्यूमन बीइंग से बहुत बेटर है Animals. I would prefer Animals over human being because Animals are innocent, they are caring, unlike humans, they satisfy to everything, they are not unhappy. So this was the poem Animals.